सियासत बड़े कमाल की चीज है, कब क्या हो जाए कोई नहीं अंदाजा लगा सकता। नमस्कार, आप जुड़ चुके हैं Dainik Shiv Times से, मैं रश्मि शर्मा, कैमरामैन शुभम भगत के साथ। सियासत की सरगर्मियां शुरू हो चुकी हैं। अगर बात करें गुजरात की तो भारतीय जनता पार्टी ने अपना वर्चस्व दिखाया, टक्कर पूरी दी आम आदमी पार्टी ने वोटों के माध्यम से। उसी तरह हिमाचल में कांग्रेस पार्टी ने अपना वर्चस्व दिखाया और साथ ही दिल्ली की अगर बात करें तो आम आदमी पार्टी ने एमसीडी इलेक्शंस में अपना वर्चस्व दिखाया। अब सवाल बड़ा ये है कि जो नेता, बड़े बड़े नेता जिन्होंने अपनी नई पार्टियां बनाई हैं, वो कहां पर एग्जिस्ट करते हैं? डेमोक्रेटिक आज़ाद पार्टी अभी तो फिलहाल नाम में थोड़ा सा चल रहा है, मे बी नाम को बदला भी जाए, पर एक टिप्पणी कर डाली गुलाम नबी आज़ाद साहब ने। वो टिप्पणी तब की जबकि उन्होंने कांग्रेस पार्टी को छोड़ा, जब उनके पास पोजीशन नहीं थी, जब उनके पास वो प्रोटोकॉल वो एंजॉय नहीं कर रहे थे, तब उन्होंने ये कह दिया कुछ दिन पहले, टिप्पणी कर दी कि जब मैं मुख्यमंत्री था जम्मू कश्मीर का और मनमोहन सिंह जी प्रधानमंत्री थे देश के, कुछ ऐसे तथ्य मेरे सामने आए थे, कुछ ऐसे नेता जिनका आतंकवाद, आतंकियों के साथ मेल जुल था और वो आतंक आतंकियों के साथ मिले हुए थे। ये बात उन्होंने प्रधानमंत्री मोहन मोहन सिंह जी तक भी रखी थी, पर कोई उस पर कार्रवाई नहीं हुई थी। आखिर ऐसी क्या टिप्पणी थी और कौन वो लोग थे जिस पर निशाना कसा गुलाम नबी आजाद साहब ने? और वहीं दूसरी तरफ ये भी अनुमान लगाए जा रहे हैं कि अमरिंदर सिंह जी की तरह पंजाब में जिस तरह से हाल हुआ, वो हाल कहीं डेमोक्रेटिक आज़ाद पार्टी का ना हो जाए। इसी विषय पर बात करने हमारे साथ जुड़ चुके हैं Sanjay Manhas जी। Sanjay Manhas जी, क्या कहना?
सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
क्योंकि DAP ko PAP के नाम से जाना जा रहा है, क्योंकि वो कह रहे हैं, गुलाम अहमद मीर साहब ने कहा डीएपी ने डैप नहीं है, पाप है।
जिस आदमी की जितनी soch होती है वो उतनी ही बात करते हैं। किसी को पाप नजर आता है, किसी को डाप नजर आता है, लेकिन गुलाम नबी आज़ाद एक शख्सियत, एक लेजेंडरी लीडर। क्वेश्चन आपने किया कि कहीं अमरिंदर सिंह जी न रह जाएं। गुलाम नबी आज़ाद को किसी पार्टी की पहचान की ज़रूरत नहीं है।
तो पहचान तो पार्टी से ही मिली थी ना।
गुलाम नबी गुलाम गुलाम नबी आज़ाद का खुद का एक अपना व्यक्तित्व रहा हुआ है और गुलाम नबी आज़ाद साहब अपने काम काज से पहचाने जाते हैं पूरे भारतवर्ष के अंदर।
मौका तो पार्टी ने ही दिया था ना, कांग्रेस पार्टी ने। नाम तो उनको नहीं पार्टी के साथ प्रोटोकॉल पोजीशन तो कांग्रेस के टाइम में उन्होंने एंजॉय किया।
बहुत सारे बहुत सारे लीडरों बहुत सारे बहुत सारे बहुत सारे बहुत सारे लीडर्स को मौका दिया जाता है, लेकिन सारे सिकंदर नहीं बनते हैं।
बिल्कुल।
सिकंदर जो है वो दुनिया में एक ही है, जिसको सिकंदर के नाम से जो है वो जाना जाता है। तो गुलाम नबी आज़ाद धरती के ऊपर एक ही हैं जिनको गुलाम नबी आज़ाद के नाम से जाना जाता है। और गुलाम नबी आज़ाद जो हैं वो अपने काम से पहचाने जाते हैं, अपना डेवलपमेंट के नाम से जाने जाते हैं। वो कैप, कैप्टन अमरिंदर सिंह वाला कोई कहानी यहाँ पे नहीं है। कैप्टन अमरिंदर सिंह को सिर्फ पंजाब के लोग जो है वो जाना करते थे, गुलाम नबी आज़ाद साहब को पूरा हिंदुस्तान बल्कि पूरा विश्व के लोग जो है वो जानते हैं। अपने कार्यकाल में गुलाम नबी आज़ाद साहब ने जो काम इस जम्मू कश्मीर के लिए, जो, जो हिंदुस्तान के लिए किए हुए हैं वो काबिल तारीफ हैं, और उसमें मैं और आप नहीं बल्कि पूरा हिंदुस्तान का मीडिया जो है वो जानता है, बल्कि गवर्नमेंट और जो विपक्ष के लोग थे वो भी जानते हैं कि गुलाम नबी आज़ाद साहब की शख्सियत क्या है, उनके काम किए हुए कहाँ तक में पहुंचे हुए हैं। फॉरेन के लोग जो हैं वो गुलाम नबी आज़ाद साहब की सराहना करते हैं, और हम तो इस देश के वासी हैं, हम तो इस जम्मू कश्मीर के वासी हैं, हम तो गुलाम नबी आज़ाद साहब की जन्मभूमि के लोग हैं, हमें तो उनको करीब से जानने का, पहचानने का मौका मिला हुआ है, इसलिए हम आज गुलाम नबी आज़ाद साहब के साथ में हैं।
जी।
इसमें कोई दो राय वाली बात नहीं है।
बिल्कुल, जिनको मौका मिलता है वही तारीफें भी करते हैं, जैसे आप कर रहे हैं।
नहीं, मौका देख, आप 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 मुझे बताइए, आप मुझे आप मुझे बताइए, आप मुझे बताइए, आप मुझे बताइए कि किस व्यक्तिगत बंदे का किसी भी पॉलिटिकल पार्टी का अनाउंसमेंट किए बगैर लोगों का एक तांता जो है वो उस लीडर के पीछे जो है वो लग के आया है।
शायद आप आज कांग्रेस में होते, आज अगर आप, अगर आप कांग्रेस में होते शायद ये ये आपके बयान ना होते।
जिस डिस्ट्रिक्ट में, जिस रियासत में, जिस पंचायत में गुलाम नबी आज़ाद साहब गए, वहां पर एक जन समूह जो है वो लोगों का उभर के उनके स्वागत में जो है वो सामने आया है। विदाउट एनी ऑर्गेनाइजेशन, कोई स्टेट प्रेसिडेंट नहीं, कोई डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट, मैं बता रहा हूं कि ऑर्गेनाइजेशन का कहीं कोई नाम ही नहीं है, लेकिन सिर्फ गुलाम नबी आज़ाद साहब की शख्सियत के पीछे जम्मू कश्मीर लद्दाख के लोग जो हैं वो उनके सामने खड़े हुए। तो ये लीडर का एक व्यक्तित्व है, उनकी एक आइडेंटिटी है कि उनको किसी पार्टी की पहचान की जरूरत नहीं है।
पर पहचान तो पार्टी से ही मिली है ना, ये तो ये तो दुराए तो नहीं ना।
लेकिन पार्टी में का, पार्टी में काम तो उन्होंने अपने से किया ना, काम काम तो उन, काम तो उन्होंने पार्टी में काम तो उन्होंने अपने से किया ना।
आज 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 जो जनता आप कह रहे हैं, आज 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 देखिए वही जनता वही जनता ये भी कह रही है ना, सुनिए सुनिए, वो वही बिल्कुल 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 काम किए होंगे।
अगर वो काम नहीं करते, हजारों की तादाद में, हजारों की तादाद में पार्टी में लोग जो हैं वो शामिल होते हैं, लेकिन आप बताइए कि उनका नाम कहीं नजर आ रहा है इस समय कि नहीं नजर आ रहा है।
सुनिए ना संजय जी, संजय जी सुनिए ना, जो काम किए होंगे लोग उसे भी सराहते हैं, जो नहीं किए होंगे बिल्कुल
देश के अंदर, देश के अंदर बहुत सारे प्रधानमंत्री रह चुके हैं, बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टीज के, लेकिन जिन्होंने काम किया है देश के अंदर, उन्हीं लोगों का, उन्हीं देश के प्रधानमंत्रियों का, चीफ मिनिस्टर का नाम जो है वो सुनहरे शब्दों में लिया जाता है।
लोग लोग ये भी लोग ही तो कह रहे हैं संजय जी सुनिए ना कि जब प्रोटोकॉल को एंजॉय करना था, जब पोजीशन को एंजॉय करना था, जब पोजीशन थी गुलाम नबी आज़ाद साहब के पास, तब उन्होंने कांग्रेस पार्टी को नहीं छोड़ा।
गुलाम नबी आजाद उनमें से हैं।
तब वो छोड़ा जब उनके पास कोई पोजीशन नहीं थी, जब उनके पास कोई प्रोटोकॉल को फॉलो वो एंजॉय नहीं कर रहे थे, तब उस हालात में यानी एक परिवार के साथ अगर जुड़ते हैं, आप भी तो मानते हैं, आप कहते हैं अब आप, आप, आप डेमोक्रेटिक आज़ाद पार्टी के साथ जुड़े, क्या सोच के विचारधारा क्या है, एक परिवार की तरह है या नहीं छिन्न भिन्न है सारे आप, एक परिवार की तरह है ना?
देखिए देखिए देखिए, अगर देखिए देखिए, मैं मैं आपको स्पष्ट कर दूँ, गुलाम नबी आज़ाद साहब यदि सत्ता के लोभी होते तो जिस समय गुलाम नबी आज़ाद साहब हिंदुस्तान के स्वास्थ्य मंत्री बने तो फौरन में आज़ाद साहब को ऑफर किया गया कि आप हमारी एम्बेसी में आकर काम करिए, हमारे देश के लिए आके काम करिए। अमेरिका के लिए जैसे देश ने ऑफर किया गुलाम नबी आज़ाद साहब को, लेकिन गुलाम नबी आज़ाद साहब ने जम्मू कश्मीर हिंदुस्तान के लोगों के लिए काम करना बेहतर समझा। अगर वो सत्ता के लालची होते तो फौरन में जाके अपने उसको एंजॉय जो है वो करते, लेकिन गुलाम नबी आज़ाद साहब ने ऐसा नहीं किया। आज की डेट में अगर कपिल सिब्बल साहब को किसी और पॉलिटिकल पार्टी से राज्यसभा में जाया जा सकता है तो गुलाम नबी आज़ाद साहब इतने नालायक नेता नहीं है कि किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के रास्ते से कोई भी रास्ता जो है वो लगा के वो राज्यसभा में राज्यसभा में राज्यसभा में जा सकते थे।
एक, एक बयान उन्होंने दे डाला। जी जी सुनिए सुनिए,
ये ये घटिया लोगों की घटिया, ये घटिया लोगों की घटिया सोच है।
ये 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 सुनिए सुनिए, ये ऐसा ऐसा क्यों होता है?
ये गुलाम नबी आज़ाद साहब के नाम को बदनाम करने में लोग जो है वो लगे हुए हैं।
सुनिए सुनिए संजय जी, ये सुनिए सुनिए सुनिए,
ये अपनी औकात जो है वो भूल चुके हैं और इतने बड़े नेता के खिलाफ, इनकी शान के खिलाफ जो है ये लोग बात कर रहे हैं।
एक चीज संजय जी, संजय जी सुनिए सुनिए, हमें भी सुनिए, एक चीज हमें हमें समझ नहीं आती।
इनको अपनी औकात के मुताबिक बात जो है वो करनी चाहिए।
जब कोई भी नेता, हम गुलाम नबी आज़ाद साहब की बात नहीं करें, किसी भी नेता की बात करें या किसी भी कार्यकर्ता की बात करें, जब वो पार्टी के बीच होते हैं, पार्टी की बड़ी बड़ी तारीफों के पुल बांधते हैं, जो ही पार्टी से किनारा कशी होती है, उन्होंने पार्टी के जो लूप होल्स हैं, पार्टी की जो कमियां याद आने लगती हैं कि हमारे कार्यकाल में ये होना था, ये नहीं हुआ, तब क्यों नहीं आती जब पार्टी के अंदर होते हैं? ये सबके ऊपर हम बात करें। हाल ही में एक बयान दे दिया गुलाम नबी आज़ाद साहब ने, जब मनमोहन सिंह जी प्रधानमंत्री थे, कि कुछ ऐसी लिस्ट मेरे सामने नेताओं की होगी जिनके आतंकियों के साथ उठना बैठना था, उनके साथ रिश्ते थे, यानी उनके साथ लिंक्स थे, पर मैंने ये बात मनमोहन सिंह जी तक भी रखी थी, पर कोई भी उस पर कार्रवाई नहीं हुई। तो तब गुलाम नबी आज़ाद साहब ने क्यों नहीं आवाज़ उठाई? आज वो बोल रहे हैं, अब तो सवाल उन पर भी हो रहा ना, तब आप चुप क्यों थे? क्या थे आप मुख्यमंत्री थे जम्मू कश्मीर के, तब सोचा कि कुर्सी ना चला जाए, चली जाए, इसलिए उन्होंने ये चीज सा, सामने नहीं लाई। फिर इसका मतलब लोभी तो वो भी रहे ना कुर्सी के, आवाज उठाते ना, मजा तो तब आता, छोड़ते कुर्सी को कि ये लोग आतंकियों के साथ जुड़े हुए, ये पार्टी के लोग हैं, छोड़ दिया इसको। फिर
आपको हिस्ट्री थोड़ा सा मैं रिवाइव करवा देता हूँ। मैं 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 अकॉर्डिंग टू मैं मैं उसी सवाल का जवाब दूँगा क्योंकि आपने पीछे वाली हिस्ट्री को रिवाइव किया।
नहीं, जिस सवाल जो सवाल किया उसका जवाब दीजिए, सिर्फ सिर्फ उसका सवाल का नहीं, अभी अभी जो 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 गुलाम नबी आजाद साहब की स्टेटमेंट, बिल्कुल उसी के ऊपर जवाब मांग रहे हैं।
स्टेटमेंट स्टेटमेंट आज स्टेटमेंट स्टेटमेंट आज दिया आजाद साहब ने, लेकिन कब का स्टेटमेंट दिया? जब आजाद साहब यहाँ के चीफ मिनिस्टर थे।
बिल्कुल।
तो मैं चीफ मिनिस्टर की प्रीवियस हिस्ट्री पे जाना चाहूंगा ना। आजाद साहब जब जम्मू कश्मीर के चीफ मिनिस्टर थे तो आतंकवादियों का मुकाबला, आतंकवाद को खत्म करने के लिए जो स्टेटमेंट, जो कार्य गुलाम नबी आज़ाद साहब ने किए, वो और किसी चीफ मिनिस्टर ने नहीं किए यहाँ जम्मू कश्मीर के अंदर रहते हुए। ये वही गुलाम नबी आज़ाद थे। जब ये एक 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 विजिट के ऊपर थे किसी एरिया में, तो वहाँ पे उन्होंने बोला हुआ था आज़ाद साहब ने कि आज़ाद साहब की काफिले के ऊपर जो है वो फायरिंग आतंकवादियों के द्वारा हुई। और आज़ाद साहब ने बोला कि ये हिंदुस्तान हिंदुस्तान के फौजी हैं। यदि आप लोग जो हैं, यदि आप लोग जो हैं, अगर ये ये पटाखे उठाने का काम करेंगे तो हर एक आतंकवादी के पीछे दस फौजी जो है वो लगा के खड़ा कर दूँगा मैं, और आपका निष्ठ, आपका नामो निशान जो है वो खत्म हो जाएगा। इस प्रकार का स्टेटमेंट जो है वो गुलाम नबी आज़ाद साहब ही दे सकते हैं और कोई व्यक्ति नहीं दे सकता है। दूसरी बात रही कि इतना लेट जो है वो उनको क्यों समझ में आया? इतना लेट समझ में नहीं आया। ये उस समय अगर आज़ाद साहब को ये बात जो है वो छुपानी होती, दबानी होती, तो वो अपने आप अपने आप तक ही महदूद रखते। लेकिन आज़ाद साहब ने ये बात जो है वो गृह मंत्री तक में जो है वो लिख के भेजी। अगर वो लिखा नहीं होता, उन्होंने अपने तक में रखा होता, तो हम बात करते कि इन्होंने छुपाया। आज़ाद साहब जो है वो आतंकवादियों के द्वारा जो है वो डर गए, लेकिन आज़ाद साहब ने लिखित रूप में गृह मंत्री तक में और प्राइम मिनिस्टर तक में इस बात को पहुंचाया। वहां से क्या संज्ञान हुआ, क्या नहीं हुआ, वो सारे देश जो है वो जानता है, सारे लोग जो है वो जान रहे हैं। लेकिन आज़ाद साहब की उसके ऊपर आप निशाना नहीं साध सकते हैं कि आज़ाद साहब जो यहाँ पे खामोश रहे। अगर वो खामोश बैठते तो वो लेटर लिख के नहीं भेजते।
लेटर लिखकर भेजना और एक मुख बिंदु से बोलना, ये बड़ा अंतर होता है।
नहीं, मुख बिंदु का क्या मतलब होता है?
नहीं नहीं, सुनिए, आप कह रहे आप अब लेटर लिख के, लेटर तो हजारों लिखते हैं, लेटर तो पता चलता ना कि वो वाकई वाकई उन्होंने आवाज उठाई पार्टी के खिलाफ उठाई है कि पार्टी में वाकई वो नेता तो उन्हें एक्सपोज करते ना।
गुलाम नबी आज़ाद साहब जम्मू नहीं, लेटर क्यों लिखते हैं? अरे आतंकवाद का गुलाम नबी आज़ाद साहब, गुलाम नबी आज़ाद साहब जो आज़ाद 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 अरे मैडम, आज़ाद साहब जो हैं वो यहाँ के कोई फौजी जनरल थोड़ी ना थे। गुलाम नबी आज़ाद भी देखिए जम्मू का जब अरे सुनिए सुनिए, स्टेट स्टेटमेंट नहीं बदल रहे हैं हम हम आपको हम आपको बता रहे हैं कि जम्मू कश्मीर का जो चीफ मिनिस्टर होता है उसको भी एमएचए के थ्रू जो है वो काम करना पड़ता है।
नहीं क्यों, अभी तो आप कह रहे हैं, अभी तो कुछ देखिए स्टेटमेंट खुद बदल रहे हैं अपनी, आप खुद ही स्टेटमेंट बदल रहे हैं। हाँ।
जो हमारा भारत का एमएचए है उसके थ्रू ही करना पड़ता है ना। इंडियन आर्मी है, उसको आर्मी के हिसाब से जो है वो देखना है। वो गुलाम नबी आज़ाद साहब कोई गन उठा के मिलिटेंटों को मारने का काम थोड़ी ना कर सकते हैं।
अच्छा, उसके बाद भी उसके बाद भी गुलाम नबी आजाद सब चुप रहे। आज आज कुछ देर सुन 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 सुनिए ना, वो अभी अभी कुछ देर हाल ही में हाल ही में।
नहीं, गुलाम नबी आज़ाद साहब कहाँ चुप रहे? गुलाम नबी आज़ाद साहब तो हमेशा आतंकवाद, गुलाम नबी आज़ाद साहब तो हमेशा आतंक, पिछले पिछले दिनों आज़ाद साहब जो है वो कश्मीर में रहे हैं और आतंकवादियों ने उनके खिलाफ जो है वो लेटर भेजा कि आपको जो है वो हम किल कर देंगे। तो इट मीन्स कि गुलाम नबी आज़ाद साहब जो है एक ऐसे व्यक्ति हैं कि जहाँ जो वो जो हमेशा आतंकवादियों के निशाने के ऊपर रहे, क्योंकि वो हमेशा देशभक्ति और देश की बात करते हैं। और कौन सा उनके साथ में कोई पर्सनल कोई वो आ, उन, उनको कोई पर्सनल रिफ्ट थोड़ी ना उनके परिवार के साथ में है। इट मीन्स के गुलाम नबी आज़ाद साहब जो है हमेशा आतंकवाद के खिलाफ रहे हैं। वो हमेशा जम्मू कश्मीर के लोगों के हक में बात की हुई है। जम्मू कश्मीर का जो आपसी भाईचारा है और जम्मू कश्मीर जो है वो इस समय आप देख रहे हैं कि कितना कश्मीर के अंदर जो है वो टारगेट किलिंग्स जो है वो की जा रही हैं, आतंकवाद जो है वो बढ़ रहा है। तो हमेशा जम्मू कश्मीर के हितों की बात की ना आज़ाद साहब ने। अगर हितों की बात नहीं करते तो किसी आतंकवादी को क्या फंसी हुई थी कि आज़ाद साहब की खातिर जो है वो लेटर लिख दें कि हाँ आप जो है वो हमारे निशाने के ऊपर हैं।
आपका देखिए हम्म, एक चीज़ बताइए मुझे कि जिस तरह से अब कहीं ना कहीं इलेक्शंस तो बिगुल बज ही चुका आने वाले हैं इलेक्शन कहाँ पर देखते हैं आज़ाद डेमोक्रेटिक आज़ाद पार्टी को आप? कहीं है?
नहीं, हम तो हर जगह पे हैं। डेमोक्रेटिक आज़ाद।
कहीं होंगे? सर अभी तो नाम का ही कंफ्यूजन है।
अरे अरे मैडम मेरी बात सुनिए, मेरी बात सुनिए।
अभी नहीं इसमें इसमें कोई
जम्मू कश्मीर राज्य का कौन सा एरिया है? चनाब वैली हो, पीर पंजाल हो, कपवाड़ा हो, आपका बारामूला हो, आपका टिटवाल हो, आपका कठुआ हो, कौन सा एरिया है जहां गुलाम नबी आज़ाद साहब नहीं गए और लाखों हजारों की तादाद में जो है वो भीड़ उभर के गुलाम नबी आज़ाद के सामने नहीं आई? आप मुझे आप मुझे
संजय संजय जी संजय जी एक चीज बात स्पष्ट कर रही है मुझे बताइए भीड़ होने से क्या लगता है? भीड़ तो अगर कांग्रेस की कहीं रैली हो सुनिए एनसी की होगी अगर भाजपा की होगी भाजपा की तो घाटी में भी भीड़ पे भीड़ है देखा ना हमने कितने बड़े बड़े कार्यक्रम करा डाले।
जहां भीड़ होती है वहां पे ही वोट आते हैं। मैडम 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 मैडम, जहां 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 भीड़ होती है, जहां भीड़ जहां भीड़ होती है वहां पे ही वोट जो हैं वो आते हैं, ठीक है।
तो क्या लगता है इसका मैं भीड़ से ही लोगों का जीत हार, हार निश्चय की जा निश्चित की जाती है? ये ये इतनी गारंटी के साथ क्या कहते हैं?
और गारंटी, गारंटी क्या, गारंटी क्या, हम लोगों ने, हम लोगों ने, हम लोगों ने काम किए हुए ना मैम, काम बोलता है ना, हाँ।
संजय जी ये जनता है ये जनता है कोई भरोसा नहीं है।
गुलाम नबी आजाद साहब का काम बोलता है। हाँ। हम, हम लोग कोई चेहरे को देखकर वोट नहीं ढूंढ रहे हैं। DAP, DAP, DA, DAP, DAP, DAP जो है वो वोट ढूंढेगी।
डेली वेजर तो आज भी कहते हैं डेली वेजर्स कहते हैं गुलाम नबी आजाद साहब ने अपने कार्यकाल में हमारा कुछ काम नहीं किया। गुलाम अहमद जी ए मीर साहब कहते हैं जी ए मीर साहब कहते हैं PAP.
गुलाम नबी आजाद साहब ने जो काम किया, अरे जी मीर शीर को कोई पता ही नहीं, उसको कोई पता नहीं है दुनिया का, उसको पता है राजनीति क्या होती है।
अच्छा आज पता ही नहीं उनको।
अरे वो हारे हुए आदमी है, उनको क्या मालूम है।
ये तो समय बताएगा ना। अभी अब हिमाचल में देख लीजिए ना हिमाचल में तो हमने चीज दिखा दी।
हाँ तो समय हम तो हम तो जी मीर थोड़ी की है हिमाचल में, हिमाचल में हिमाचल हिमाचल में लोगों की एक रूटीन है, हिमा, हिमाचल में लोगों की एक रूटीन है कि हर पांच साल के बाद में वो वहां पे बदलाव करते हैं, तो वो एक मुख्य धारा में उन्होंने बदलाव जो है वो कर दिया हुआ है।
नहीं चलो है तो कांग्रेस पार्टी का तो ये अगर अगर सुनिए सुनिए अगर अगर सुनिए सुनिए डेमोक्रेटिक आजाद पार्टी का कोई सुनिए सुनिए डेमोक्रेट सुनिए डेमोक्रेटिक आजाद पार्टी का सुनिए सुनिए डेमोक्रेटिक आजाद पार्टी का कोई अगर कार्यकर्ता जीतता है अगर कोई नेता उनका जीतता है तो आपको कहेंगे ये कौन सा एक उसका थोड़ी है ये आजाद साहब का थोड़ी है।
नहीं देखिए ना, हम मुबा अच्छा चलिए मैं करता हूं, मैं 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 मुबारक करता हूं कांग्रेस पार्टी को कि आप लोगों ने हिमाचल जो है वो जीत दिया, कांग्रेस पार्टी को बहुत बहुत मुबारक है।
श्रेय तो सारा पार्टी को जाता ना। अब जम्मू कश्मीर का
लेकिन वो जम्मू कश्मीर के जीए मीर साहब ने थोड़ी जाके वहां पे पार्टी को जो है वो जिताया हुआ है। वहां तो वहां के जो लोकल स्थानीय लीडर्स हैं उन्होंने अपने लोगों के काम जो है वो उधारे हुए हैं।
कहीं ना कहीं बिल्कुल।
और, और हिमाचल में सुनिए, और हिमाचल में हर पांच साल के बाद में बदलाव वो लोग लाते हैं। उनका एक पुराना एक सिस्टम है, पिछले पांच साल जो है वो भाजपा वहां पे रही, आज यहाँ पे, आज यहाँ पे पांच साल जो है वो कांग्रेस को दे दिए हुए हैं। अगले पांच साल के बाद में अगर, अगर वो अच्छा काम करेंगे तो दोबारा लाएंगे, नहीं तो वो बदल देंगे। तो उसमें हमारा और जम्मू कश्मीर के कोई नेताओं को कोई वहां पे नहीं है हाथ की भाई कश्मीर में बस खाली जो है वो हिमाचल में जाके गुलाम अहमद मीर साहब ने जो है वो लाया।
आपने आ, आ, आपने आपने कहा कि गुलाम सुनिए सुनिए एक कड़वा सवाल है।
और दूसरी आतंकवाद की जो आतंकवाद जो हाँ हाँ
आपने कहा कि गुलाम नबी आज़ाद साहब आतंकियों के खिलाफ आतंकवाद के खिलाफ मजा उठा दे। एक वीडियो था वो अगर आपको नेक्स्ट उसमें वीडियो भी आपको दे देंगे।
बिल्कुल है। हम्म।
उस वीडियो ने गुलाम नबी आज़ाद साहब ने ये कहा था कि सेना लोकल लोगों को मारती है।
देखिए, मैं सेना लोकल लोगों को नहीं मारती है। क्या होता है, जब क्रॉस फायरिंग होती है तो उसमें लोग लोकल जो हैं वो मर जाते हैं।
हाँ।
लोकल जो हैं वो भी तो शहीद हो जाते हैं।
ये बयान तो दिया ना उन्होंने बयान तो दिया ना वही तो कह रही है बयान सही था क्या?
मैं बता रहा हूँ ना, मैं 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 बता रहा हूँ, लेकिन कुछ
फिर किस तरह से कहते हैं आप ये नहीं दोहरा मत कीजिए दोहरा मत दोहरी दोहरी ये जो सियासत ना चलाइए।
नहीं, दोहरा, दोहरे वाली बात अरे गुलाम नबी आज़ाद साहब थोड़ी जाते हैं वहाँ पे मारने के लिए।
नहीं जो बयान है ना नेताओं के बयान चलते हैं।
मैं मैं वही आपको, मैं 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 वही आपको बता रहा हूँ, मैं आपको वही बता रहा हूँ कि जब क्रॉस फायरिंग जो है वो होती हैं, मान के चलते हैं कि आतंकवादी जो है वो किसी घर के अंदर जो है वो छुपा हुआ है, तो वहाँ घर खाली एक ही थोड़ी ना होगा, वो गाँव होगा।
अब आप जो बोल रहे हैं वो बयान जनता देख रही है। हम्म।
ऑटोमेटिक सिक्योरिटी फोर्सेज जब दूसरी तरफ से जाएंगे तो क्लैश हो जाएगा आपस में, तो फिर बीच में अगर इतने लोग जो है वो मारे जाएंगे तो अंधाधुंध फायरिंग, आतंकवादियों के पास में तो सिंपल जो है वो मैगजीन एक ही होगी ना।
जो मैंने आपको सवाल पूछा कि उन्होंने ये बयान उनका सही था या गलत था?
उनके उनके पास मेरे मेरे भारतीय सेना के पास में तो इतना वेपन है कि वो एक दिन में पाकिस्तान को भी उड़ा के खत्म कर देंगे।
हम्म।
अगर मेरे मेरे भारतीय सेनाओं को सेना को अगर परमिशन जो है वो दी जाए हमारे भारत के द्वारा, तो हम लोग तो एक दिन में ही जो है वो, क्योंकि हमारे पास में असला है, वेपन है, हमारे फौजी जो हैं वो इसके ऊपर जो है वो खड़े बैठे हुए हैं अपने इसके ऊपर।
<laughs> चलिए आप बताइए ना अब बताइए कि जम्मू कश्मीर में कहाँ देखते हैं किस पायदान पर पाते हैं डेमोक्रेटिक आज़ाद पार्टी को? अभी नाम में थोड़ा सा लग रहा है अभी हम अभी तो
डेमोक्रेटिक आज़ाद पार्टी लोगों के दिलों के अंदर है, गुलाम नबी आज़ाद साहब लोगों के दिलों के अंदर है, और लोग जो हैं, लोग दिल से दिया जाता है और दिल जो है वो अंगूठा, दिल दिल जो है वो बोलेगा, अंगूठे को आदेश करेगा, आदेश करेगा कि आप जाइए और बटन जो है वो दबाएं, गुलाम नबी आज़ाद साहब को जम्मू कश्मीर का बने।
वोट दिलों वोट दिलों में थोड़ी अंगूठा लगा हाथ से बटन दबाकर वोट देना जाना दिल को दबाना नहीं। अब अब जनता इतनी वो नहीं रही है यानी जनता को कोई भी बेवकूफ नहीं।
मैडम, मेरे और आपके कहने से कुछ नहीं होने वाला है, जनता जनार्दन के ऊपर जो है वो छोड़ दिया जाए।
वही तो कह रही हूँ। डिसाइड कर दीजिए ना जनता को। फिर भी कहाँ पर देखते हैं किस पायदान पर देखते हैं?
जन चीफ मिनिस्टर अगले गुलाम नबी आज़ाद साहब होंगे, डोंट वरी.
चलो जी अब एक पहले थे रविंदर रैना जी उसके पास पास कहा था कि आम आदमी पार्टी अब डेमोक्रेटिक आज़ाद पार्टी के जो ये कार्यकर्ता नेता हैं ये भी कह रहे हैं कि चीफ मिनिस्टर अगले आने वाले गुलाम नबी आज़ाद हो।
सौ बात की एक बात।
चलिए देखते हैं आने वाले समय में। ये थे हमारे साथ Sanjay Manhas जी जो काफ़ी वफादार जो एक कार्यकर्ता कर्मठ नेता है डेमोक्रेटिक आज़ाद पार्टी के। हम नाम क्या चेंज होगा आने वाला समय बताएगा फ़िलहाल।
वफादारियां जो हैं वो काम की वफादारियां हैं।
वही तो कह रहे हैं हमने कौन सा।
हम हम जनता की बात करते हैं, वफादारी जो है वो हम जनता के साथ में निभाते हैं। हमें जो जनता का प्रतिनिधि सही लगेगा हम उसी की ही गुणगान करेंगे।
जी जी
जो जनता का प्रतिनिधि हमको सही नहीं लगेगा हम उसकी काफी तरफदारी जो है वो, Sanjay Manhas का भी उसकी तरफदारी जो है वो नहीं करेगा।
बिल्कुल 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 सर बिल्कुल।
हम जनता की आवाज़ उठाते हैं, हम जनता की आवाज़ बन के मीडिया के सामने हमेशा आते हैं।
और आते रहेंगे।
लोगों आते रहेंगे और लोगों के और लोगों के और लोगों के हितों की बात जो है वो हम आपके समक्ष जो है वो रख के गवर्नमेंट तक में जो है वो पहुंचाते हैं।
इलेक्शन के बाद भी हम इनको पकड़ेंगे। धन्यवाद। ये थे हमारे साथ Sanjay Manhas जी, जो डेमोक्रेटिक आज़ाद पार्टी के एक कर्मठ नेता हैं, जिन्होंने साफ तौर पर कह दिया आज कि आने वाले समय में जम्मू कश्मीर के चीफ मिनिस्टर गुलाम नबी आज़ाद साहब होंगे।
बहुत धन्यवाद।
चलिए, समय पर निर्धारित और खास करके हमारी जनता पर कि जनता किसे चाहती है कि जम्मू कश्मीर का आने वाले इलेक्शन में अगर जी इलेक्शन होते हैं तो कौन होगा मुख्यमंत्री। क्या लगता है कि पुरानी सरकारों ने, पुराने नेताओं ने किस तरह से जनता के साथ जो व्यवहार किया, किस तरह से अपने वायदों को पूरा किया, अब जनता क्या वाकई बदलाव चाहती है? ये तो फिलहाल आने वाला समय बताएगा। हमने कड़वे सवाल भी किए, बड़े ही बेबाकी से इन्होंने कड़वे सवालों का जवाब भी दिया कि आखिर गुलाम नबी आज़ाद साहब के इस बयान को आप किस तरह से लेते हैं और आने वाले समय में क्या पंजाब की तरह ना हो जाए अमरिंदर सिंह जी की तरह गुलाम नबी आज़ाद साहब की पार्टी का हाल। अपने कमेंट, अपने सुझाव हमें जरूर दीजिए। इस वीडियो को जितना हो सके शेयर कीजिए। जुड़े रहिए हमारे साथ अगले अपडेट के लिए। जय हिंद, जय भारत।